हेलो दोस्तों, स्टडी विद कॉन्सेप्ट के स्टडी प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। तो हम लोग संक्षिप्त सुर्खियाँ देख रहे थे, जो संक्षिप्त न्यूज होते हैं छोटे-छोटे से, और ये एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। और ये वाला वीडियो आप लोगों को सेंड कर दिया गया है, तो यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो इसको जा कर के देख लीजिए, क्योंकि अभी से अगर आप छोटा-छोटा प्रयास करेंगे ना तो आगे जा कर के आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी कि एक साथ ही सभी चीज़ें आपको करनी नहीं पड़ेंगी। तो यहाँ पर देखते हैं बाघ स्थानांतरण के बारे में। तो यहाँ पर दिया है कि भारत की पहली अंतर्राज्यीय बाघ स्थानांतरण परियोजना विफल हो गई है। ध्यान रखिएगा, विफल हो गई है, यहाँ पर कर देगा कि सफल हो गई है, ठीक है। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा 2018 में बाघ स्थानांतरण परियोजना की शुरुआत की गई थी। तो एक फैक्ट तो ये ध्यान रखेंगे कि इसकी शुरुआत कब की गई थी। पहला तो ये कि ये विफल हुआ था, दूसरा आपको ये ध्यान रखना है कि ये शुरू कब किया गया था। इसके तहत दो बाघों को ध्यान रखेंगे, दो बाघों को एक राज्य से दूसरे राज्य में स्थानांतरित किया जाना था, ठीक है। और इसके तहत मध्य प्रदेश के कान्हा टाइगर रिजर्व से एक बाघ और बांधवगढ़ से एक बाघिन को उड़ीसा के सतकोसिया टाइगर रिजर्व में स्थानांतरित किया गया था। तो ध्यान रखेंगे, बाघ का नाम क्या था? महावीर। और बांधवगढ़ में जो बाघिन थी उसका नाम था सुंदरी। तो दोनों ही आपका एमपी में है ये टाइगर रिजर्व, तो ध्यान रखेंगे, दोनों का आपसे पूछ सकता है। कूनो नेशनल पार्क वाला हम लोगों ने चीता वाले में देख लिया था, चीता परियोजना में, यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक मिनट, यहाँ पर ये देखिए चीता परियोजना, बाघ ये वाला चीता परियोजना में हमने देख लिया था। कूनो नेशनल पार्क की बात की गई थी यहाँ पर, कितने सदस्य हैं इसमें, कितने साल तक ये इसका कार्यकाल रहता है, वो भी चीज़ें हमने देख लिया था। ये जो समिति बनी थी इसका कार्यकाल। और देखिए यहाँ पर कूनो नेशनल पार्क में इन बाघों को नामीबिया से लाया गया था, तो उसमें से सांपों की मौत हो गई है, उसी को लेकर के ये जो घटना है वो करंट में आई थी। तो कूनो नेशनल पार्क भी आपका कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कहाँ है? वो भी आपका मध्य प्रदेश में है। और कान्हा टाइगर रिजर्व भी आपका कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। और सतकोसिया टाइगर रिजर्व आपका कहाँ है? ये है उड़ीसा में। तो इतनी चीज़ें यहाँ पर आपको ध्यान में रखनी है। तो कहाँ से कहाँ इनको स्थानांतरित किया गया है, ये देखिए, ये मध्य प्रदेश से सीधा उड़ीसा में किया गया है, जो कि विफल रहा है। इस परियोजना को निम्नलिखित दो उद्देश्यों की पूर्ति के लिए शुरू किया गया था। अब इसके उद्देश्य क्या थे? पहला ये था कि अपने इलाकों को लेकर बाघों के बीच होने वाली लड़ाई को कम करने के लिए बाघों की अधिक आबादी वाले क्षेत्रों में उनकी संख्या को कम करना। दूसरा उद्देश्य ये था कि उन क्षेत्रों में बाघों को फिर से बसाना जहां अलग-अलग कारणों से इनकी आबादी काफ़ी कम हो गई थी। इसका मतलब ये जो सतकोसिया टाइगर रिजर्व है, यहाँ पर बाघों की आबादी कम हो गई थी, इसलिए मध्य प्रदेश के टाइगर रिजर्व से ले जा करके बाघ बाघिन को यहाँ पर छोड़ा गया था।
परियोजना की विफलता के यदि हम कारण देखें तो बाघों के शिकार की कम उपलब्धता, सेम चीज़ यही जो चुनौतियाँ यहाँ पर थी हमने देखा था यहाँ पर कि शिकार की कम उपलब्धता थी, ठीक है, चीतों के लिए, तो यही चुनौतियाँ यहाँ भी है, इनके भी शिकार के लिए कम उपलब्धता। कर्मचारियों में आवश्यक प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण की कमी, तो सेम चीज़ें हमने वहाँ भी देखा था। बाघों के लिए पर्याप्त सुरक्षा का अभाव, तो सेम चीज़ वहाँ भी था। प्रोजेक्ट टाइगर के तहत प्रदान की गई धनराशि के अन्य उद्देश्यों के लिए दुरुपयोग करना, बाघ और मानव के बीच संघर्ष आदि। तो ये सारी चुनौतियाँ हैं, तो आप आराम से इन चुनौतियों को वहाँ पर भी दिखा सकते हैं चीता वाले में, जो ये दो हैं, और यहाँ पर बस आपको चीता कर देना है, ठीक है। यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइगर है तो यहाँ पर प्रोजेक्ट आपको चीता कर देना है। तो इस तरीके से आप एक, अगर एक आप टॉपिक समझ लेते हैं इससे मिलता जुलता, तो दूसरा आपको ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारी चुनौतियाँ यही होंगी विफलता के। और यही होता है मेंस में। अब चाहे पर्यावरण हो या जल से संबंधित चीज़ें हों, तो उसे, उसके समाधान के लिए क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, तो लग, लगभग दोनों का आंसर सेम ही होता है। बस आपको कुछ रिपोर्ट डाल करके स्टार्ट करनी है, ठीक है, चुनौतियाँ बता करके समाधान बतानी है, तो लगभग वो सेम ही होता है। ऐसा नहीं कि हर चीज़ के लिए आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत हो। सतकोसिया टाइगर रिजर्व में दो वन्यजीव संभाग तथा यथा महानदी और सतकोसिया शामिल है, ध्यान रखेंगे इस नदी को। सिमलीपाल के बाद सतकोसिया उड़ीसा का दूसरा सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, यानी सिमलीपाल भी आपका कहाँ पर है, उड़ीसा में ही है, और सतकोसिया तो उड़ीसा में है ही, बट यहाँ पर ध्यान ये रखना है आपको कि सबसे बड़ा यदि हम टाइगर रिजर्व की बात करें उड़ीसा की, तो वो है सिमलीपाल, उसके बाद से सेकंड पे आपका आता है सतकोसिया। तो आप कहीं ऐसा ना सोच लें कि यहाँ पर बाघों का स्थानांतरण हुआ है सतकोसिया में, तो हो सकता है सतकोसिया ज़्यादा बड़ा हो, तो ऐसा नहीं है, सतकोसिया आपका सेकंड नंबर पे है। वर्तमान में सतकोसिया में कोई भी बिग कैट्स यानी बड़े विशाल वंशी मौजूद नहीं है। ये भी बहुत आ, सोचने वाली बात है कि टाइगर रिजर्व होने के बावजूद भी यहाँ पर कोई भी बिग कैट्स नहीं है। <clears throat> कान्हा राष्ट्रीय उद्यान ये भी मध्य प्रदेश में है, सतपुड़ा पहाड़ी की मैकाल श्रेणी में है, ध्यान रखेंगे किस श्रेणी में है ये, मैकाल श्रेणी में। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान को अठारह सौ उन्यासी में आरक्षित वन घोषित किया गया था। वर्ष 1933 में इसे वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित कर दिया गया था। वर्ष 1955 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया था। तो इसे आप नहीं भी याद करेंगे तो भी चलेगा, यहाँ से ये नहीं पूछेगा, लेकिन ये जो चीज़ें हैं आपको याद होनी चाहिए। चुनौतियाँ तो आप देखते ही अंदाज़ा लगा लेंगे, और ये ठीक है। उसके बाद से है कि बांधवगढ़ टाइगर, बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश में विंध्य पहाड़ियों में फैला हुआ है। ध्यान रखें, ध्यान रखेंगे कान्हा जो है वो कहाँ पर है, मैकाल श्रेणी में। बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है वो कहाँ है, विंध्य पहाड़ियों में।
बांधवगढ़ में बाघों की आबादी का घनत्व भारत के साथ साथ दुनिया में सबसे अधिक है। कहाँ पर? तो बांधवगढ़ में। अब यहाँ पर दे देगा आपका कान्हा में, कूनो नेशनल पार्क में, तो ध्यान रखिएगा। हालांकि आप वहाँ अंदाज़ा नहीं लगा पाएंगे कि कौन किसमें चीता को रखा जाता है, किसमें बाघ को रखा जाता है। यदि मान लीजिए यहाँ पर बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व ना दे, टाइगर रिजर्व ना दे, ओनली बांधवगढ़ दे, तो भी आप कंफ्यूज जाएंगे। ओनली कूनो नेशनल पार्क दे तो भी आप कंफ्यूज जाएंगे। तो इस चीज़ से आपको बचना है। फिर है यहाँ पर राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का गठन 2005 में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन एक सांविधिक निकाय है, संवैधानिक नहीं है, ये सांविधिक निकाय है। इसका गठन कब किया गया था? 2005 में किया गया था। और किस मंत्रालय के तहत किया गया था? तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत इसका जो है गठन किया गया था। इसका गठन वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के प्रावधानों के तहत किया गया था, इसलिए आपका क्या है? सांविधिक निकाय है। ठीक है, यहाँ अधिनियम के तहत इसको किया गया है। आप यहाँ पर आ, गलत करके मत आइएगा, यहाँ पर अगर संवैधानिक दे तो वो गलत है, ये सांविधिक है। ओके, तो इतनी चीज़ें यहाँ से ध्यान रखनी, जो जो चीज़ें यहाँ पर हाईलाइट कर दी गई हैं वही आपको ध्यान में रखना है। हालांकि ये पीडीएफ आपको सेंड कर दिया जाएगा, लेकिन वीडियो के साथ यदि आप देखेंगे तो सुनने से चीज़ें ज़्यादा याद होती हैं। एक है यहाँ पर गेको मिजोरामिसिस, मिजोरामेसिस, हालांकि इसका शॉर्ट वीडियो भी मैंने बनाया है, तो शॉर्ट वीडियो भी आप लोग देखा कीजिए। मिजोरम विश्वविद्यालय और जर्मनी के Max Planck Institute for Biology के शोधकर्ताओं ने भारत म्यांमार सीमा के पास मिजोरम में फ्लाइंग गेको की एक नई प्रजाति की खोज की है। फ्लाइंग गेको को पैरासूट या ग्लाइडिंग गेको भी कहा जाता है। गेको वस्तुतः आकार में छोटी और लगभग मांसाहारी छिपकलियां हैं। अब ध्यान रखिएगा, गेको मिजोरामेसिस क्या है? एक छिपकली है। ये दुनिया भर में गर्म जलवायु वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपका बन सकता है, क्योंकि पिछली बार यदि आप देखेंगे 2023 के यूपीएससी के पेपर को उठा करके, तो उसमें पूछा गया है जीवाणुओं को लेकर के कि शुष्क में जीवित रह सकते हैं, बर्फीले एरिया में जीवित रह सकते हैं, उष्ण में, आर्द्र में, ऐसे करके क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो ध्यान रखेंगे ये गर्म जलवायु वाले क्षेत्र में ज़्यादा पाई जाती हैं। फ्लाइंग गेको की तेरह प्रजातियां हैं, इनमें से केवल एक प्रजाति पाइचोजून लाइनोटम मिजोरम में पाई जाती है। तो ये पाइजोचून लाई लाइनोटम क्या है? पाइजोचून जून पाइचोजून लाइनोटम ये छिपकली की एक प्रजाति है। ये शब्दावली विशेष करके आप ध्यान में रखेंगे। इसका नाम मिजोरम राज्य के नाम पर गेको मिजोरमेसिस रखा गया है, तो नाम से ही आपको अंदाज़ा लग जाएगा। अगर इसकी हम विशेषताओं की बात करें तो इसकी लंबाई लगभग 20 सेंटीमीटर तक होती है। यह एक आर्बरियल और निशाचर जीव है, यानी रात का है ये, जो पेड़ों पर रहती है। यह एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर ग्लाइड करते पहुंच सकती है, इसलिए इसको कहा गया है क्या? पैरासूट या ग्लाइडिंग गेको।
यह गेक्को पोपेंसिस से काफ़ी मिलती जुलती है, लेकिन अनुवांशिक रूप से उससे अलग है। इसका कारण यह है कि इसकी शारीरिक बनावट और रंग पैटर्न गेक्को पेपे से अलग है। तो यहाँ पर यह ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है। ये भी आप अंदाज़ा लगा ही लेंगे कि छिपकलियाँ रात में आप ज़्यादा देखेंगे, अगर सोए रहेंगे, हल्की सी लाइट जल रही है तो उनको कीड़े मकोड़ों को पकड़ते हुए भी आप देखेंगे। तो जहाँ पर भी पेड़ पौधे ज़्यादा होते हैं, घास फूस, वहाँ पर ये ज़्यादा पाई जाती हैं। बाओबाब ये क्या है? तो हाल ही में वन विभाग ने बाओबाब ये वृक्ष है को व्यावसायिक उपयोग के लिए काटने की अनुमति दे दी है। अब ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ये जो वृक्ष है इसको व्यावसायिक उपयोग के लिए काटने की अनुमति प्रदान की गई है। भील जनजाति वन विभाग के इस निर्णय का विरोध कर रही है। ये जनजाति मध्य भारत में पाई जाती है। तो यहाँ पर कौन सी जनजाति इस बायोबाब वृक्ष को काटने के लिए विरोध कर रही है? तो वो है आपकी भील जनजाति। आपका यहाँ पर और भी कोई जैसा संथाल, गोंड ऐसा करके दे देगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। बाओबाब एडनसोनिया वंश से संबंधित है। यह अफ्रीका के मुख्य भूमि मेडागास्कर ऑस्ट्रेलिया की स्थानिक प्रजाति है। दूसरा ये ध्यान रखेंगे कि ये कहाँ की स्थानिक प्रजाति है। पहला ये, दूसरा इस बायोबाब वृक्ष को व्यवसायिक उपयोग काटने के लिए अनुमति प्रदान की गई है। ये पहला इसको कर लीजिए, दूसरा इसको कर लीजिए, तीसरा इसको कर लीजिए। इस वृक्ष पर लटकते हुए विशेष फूलों का परागण चमगादड़ और बुश वेवी द्वारा द्वारा किया जाता है। यानी जो परागण होता है, यानी एक जगह से दूसरी जगह लेकर के जाना, तो आप परागण के बारे में जानते होंगे कि ये वायु के माध्यम से, तितलियों के माध्यम से, चिड़ियों के माध्यम से होता है। लेकिन यहाँ पर कह रहा है कि इस वृक्ष पर लटकते हुए जो विशेष फूलों का परागण होता है वो चमगादड़ और बुश वेवी के द्वारा होता है। ध्यान रखेंगे, ऐसा नहीं कि हवा हवा सबके द्वारा हो रहा है। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ स्थिति, इसको मतलब आई यू सी एन की इंडेंजर्ड लिस्ट में रखा गया है अनुसूची में, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, ठीक है, इंडेंजर्ड है ये। मध्य प्रदेश सरकार ने इस वृक्ष के लिए भौगोलिक संकेतक, भौगोलिक संकेतक जीआई टैग हेतु आवेदन किया है। यानी अभी इसको भौगोलिक संकेतक मिला नहीं है, यानी जीआई टैग मिला नहीं है इसको, इसके लिए अभी आवेदन किया गया है। तो ऐसा कर देगा कि इसको जो है जीआई टैग प्रदान कर दिया गया है, तो ध्यान रखेंगे प्रदान नहीं किया गया है। और ये प्रजाति है मेडागास्कर और ऑस्ट्रेलिया की, लेकिन इसका जो जीआई टैग देने हेतु आवेदन किया गया है वो किया गया है मध्य प्रदेश के द्वारा। तो चौथा आपका ये हो गया और पांचवा आपका ये हो गया। तो इतनी चीज़ें आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है, ये आप देख सकते हैं। और क्वेश्चन आप देखेंगे भी तो बाघ वाले से क्वेश्चन, चीता वाले से क्वेश्चन आपका पूछ लेता है कि डिफरेंस क्या है एशियाई चीते में, अफ्रीकी चीते में, इस तरीके से क्वेश्चन आपका बन जाता है। तो अभी हम फिलहाल यहीं तक रहने देते हैं, बाकी हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप सभी को हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।